हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संतोष कुमार और आप देख रहे हैं TECHNICAL NEWSCAST Hindi channel. मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम portronics का एक Bluetooth speaker यानी कि wireless speaker जिसका मॉडल नंबर है POR871, उसका अनबॉक्सिंग करेंगे, साथ ही साथ उसका रिव्यू भी देखेंगे। तो देखते हैं। तो दोस्तों, ये है portronics Bluetooth speaker का बॉक्स पैक। अब इस बॉक्स पैक के ऊपर एक नज़र डालते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं portronics ब्रांड नेम और यहाँ पे लिखा गया है कि tiny power house. और इस तरफ देखते हैं तो यहाँ पे sound drum portable wireless speaker with FM और यहाँ पे इस speaker का पिक्चर दिया गया है। speaker का कलर है ब्लैक कलर। अब बॉक्स के दूसरे तरफ देखते हैं तो यहाँ पे कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं, जैसे कि wireless, pen drive, radio FM six to seven hours playback time, built in microphone, powerfull bass clear voice, 3.5mm auxiliary in, water and dust resistance. अब बॉक्स के इस तरफ देखते हैं तो यहाँ पे भी ब्रांड नेम लिखा गया है portronics और यहाँ पे भी सेम वही चीज़ लिखा गया है sounddrum. यहाँ पे इस speaker का कुछ पार्ट्स मेंशन किए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर मेंशन किया गया है और ये है यूएसबी पोर्ट और ये है ऑक्सिलरी पोर्ट और ये है चार्जिंग पोर्ट। अब बॉक्स के इस तरफ देखते हैं तो यहाँ पे सेम वही चीज़ ब्रांड नेम मेंशन किया गया है और यहाँ पे इस कंपनी का वेबसाइट दिया गया है W W dot portronics dot com. यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस मेंशन किए गए हैं, जैसे कि वायरलेस version 4.2 वर्जन है ये, मतलब Bluetooth version 4.2 है और impedance 3 ohms, output two into five watts, voltage 5 volts, auxiliary in 3.5 mm, built in battery 1800 mAh, frequency response 150 to 15 kilohertz, ratio 70 dB, supports A2DP and AVRCP. A2DP and AVRCP ये दोनों Bluetooth का एक प्रोफाइल है। ये प्रोफाइल Bluetooth के साथ इंटीग्रेटेड है। ये, ये प्रोफाइल इस Bluetooth में शामिल है। A2DP का फुल फॉर्म है एडवांस्ड ऑडियो डिस्ट्रीब्यूशन प्रोफाइल। इस प्रोफाइल से हमें ये फ़ायदा है कि जब हम कोई, अ, डिवाइस के साथ इस speaker को कनेक्ट करते हैं, सपोज कोई मोबाइल के साथ इस speaker को कनेक्ट करके गाना जो सुनते हैं, वो गाने का आउटपुट होता है बहुत अच्छा क्वालिटी का होता है, हाई क्वालिटी का आउटपुट हमें मिलता है। और AVRCP का फुल फॉर्म है audio video remote control protocol. इस प्रोटोकॉल से हमें ये फ़ायदा है कि जब हम इस speaker को फॉर एग्जांपल कोई मोबाइल से कनेक्ट करते हैं तो इस speaker में कुछ फीचर्स जैसे होते हैं प्ले, पॉज, प्रीवियस, नेक्स्ट, वो सब हम इस डिवाइस से भी कर सकते हैं। सेम उसी तरह वो रिमोटली उस मोबाइल फ़ोन में भी हम मोबाइल से ऑपरेट कर सकते हैं इस डिवाइस को। और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ब्रांड नेम लिखा गया है portronics, मॉडल नंबर है इस डिवाइस का sound drum P O R eight seven one. इस speaker का कलर है ब्लैक कलर और यहाँ पे प्राइस मेंशन किया गया है टू फोर नाइन नाइन, लेकिन मैं इसको थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ से परचेज़ किया था। कभी-कभी इसका जो प्राइस होते हैं वो अप एंड डाउन होते हैं। और यहाँ पे उनका कस्टमर केयर का फ़ोन नंबर दिया गया है और ईमेल आईडी भी मेंशन किया गया है। यहाँ पे बारकोड कुछ मेंशन किए गए हैं और यहाँ पे वन ईयर वारंटी लिखा गया है। यहाँ पे कुछ सीरियल नंबर दिए गए हैं। अब इस बॉक्स को इस तरफ देखते हैं तो हम पहले देख चुके हैं ये सब। अब नीचे के तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं या जैसे कि गेट फ्री एक्स्ट्रा वारंटी, ये हमें कॉम्प्लीमेंट्री में मिलती है। दो जैसे कि दो और तीन महीने एक्स्ट्रा वारंटी मिलती है। उसके लिए हमें इस यूआरएल, इस वेबसाइट के एड्रेस पे जाके वहाँ पे रजिस्टर करना पड़ता है। जैसे कि हमारे जो वारंटी कार्ड होता है वहाँ और जो परचेज बिल, वो दोनों देख के हमें यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ता है। तो अब बॉक्स के ऊपर के तरफ देखते हैं तो यहाँ पे कुछ भी नहीं। अब इस बॉक्स को ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों ये सारे हैं इस बॉक्स के कंटेंट्स, जैसे कि charging cable, speaker, warranty card, manual book. इस चार्जिंग केबल को देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस केबल का लेंथ और ये जो भाग आप देख पा रहे हैं ये यूएसबी टाइप है ये, और ये माइक्रो यूएसबी पोर्ट है। ये क्वालिटी भी बहुत अच्छा है केबल का। और ये है वारंटी कार्ड, यहाँ पे कुछ सीरियल नंबर सब कुछ दिए गए हैं। और ये मैनुअल बुक, इस मैनुअल बुक में इस डिवाइस के बारे में, इस speaker के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन इसमें दिया गया है।
तो अब इसको साइड में रखते हैं। अब इस speaker के ऊपर एक नज़र डालते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं portronics ब्रांड नेम और यहाँ पे जो सर्कुलर शेप सा गैप सा आप देख पा रहे हैं, इसको बेस रेडिएटर और पैसिव रेडिएटर भी कहते हैं। जब आप गाने को थोड़ा हाई वॉल्यूम में सुनेंगे तब यहाँ पे वाइब्रेट होता हुआ वूफर जैसा वाइब्रेट होता हुआ आपको दिखाई देगा। अब speaker के इस साइड देखते हैं तो यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स दिए गए हैं। इसको speaker का फ्रंट साइड कहते हैं और इसको speaker का बैक साइड कहते हैं। इस फ्रंट साइड में आप चार अलग अलग बटन्स देख पा रहे हैं। ये मल्टी फंक्शन बटन्स है। ये जो सर्कुलर सा बटन आप देख पा रहे हैं, इसको मेन बटन कहते हैं, इसको एम बटन भी कहते हैं, इसको मोड बटन भी कहते हैं। इस बटन को उपयोग करके आप अलग अलग ऑप्शंस भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि on, off, Bluetooth mode, auxiliary mode, FM mode, USB mode, ऐसे अलग अलग ऑप्शंस आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आप अलग अलग मोड सेलेक्ट कर देंगे तो वहाँ पे आपको वॉइस रिकग्निशन भी सुनाई देगा, तो वहाँ पे आपको कोई कंफ्यूज होने की ज़रूरत भी नहीं है। जब मोड चेंज करते हैं तो इस speaker से आपको एक आवाज़ सुनाई देगा, वॉइस रिकग्निशन आप कौन सा मोड पे हैं, तो वहाँ पे आपको कोई भी कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं। जब आप इस speaker को कोई ब्लूटूथ एनेबल डिवाइस के साथ पेयर करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आप इस speaker को कोई मोबाइल के साथ पेयर करना चाहते हैं, तो इस बटन को दबा के ऑन करके उसके बाद आप इसमें इस बटन में प्रेस करते हुए ब्लूटूथ मोड में सेट करके रख लीजिए। उसके बाद मोबाइल में ब्लूटूथ ऑन करके वहाँ पे कुछ लिस्ट आपको शो करेंगे, वहाँ पे आपको sounddrum एक ऑप्शन दिखाई देगा, उसको प्रेस करेंगे तो ये speaker और मोबाइल दो पेयर हो जाते हैं ब्लूटूथ के ज़रिए। यहाँ पे जो प्लस का निशान आप देख पा रहे हैं, इस प्लस बटन को उपयोग करके आप वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं और प्रीवियस सॉन्ग में जा सकते हैं। अगर आप इस प्लस बटन को होल्ड करके थोड़ा लॉन्ग प्रेस करेंगे तो वहाँ पे आप वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। इस प्लस बटन को होल्ड करते हुए आप शॉर्ट प्रेस करेंगे, थोड़ा कम प्रेस करेंगे तो वहाँ पे आप प्रीवियस सॉन्ग में जा सकते हैं। ठीक इसका ऑपोजिट है ये माइनस बटन। इस माइनस बटन को आप होल्ड करके लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आप वहाँ पे वॉल्यूम को कम कर सकते हैं। अगर आप इस माइनस बटन को होल्ड करके थोड़ा शॉर्ट प्रेस करेंगे तो वहाँ पे आप नेक्स्ट सॉन्ग में जा सकते हैं। यहाँ पे जो ट्रायंगुलर शेप सा बटन देख पा रहे हैं, इसको उपयोग करके आप गाने को पॉज भी कर सकते हैं, प्ले भी कर सकते हैं, speaker फ़ोन के तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। सपोज़ आप इस डिवाइस को कोई भी मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट कर चुके होंगे, ब्लूटूथ के ज़रिए पेयर कर चुके होंगे, मतलब इस बटन को प्रेस करते हुए आप इस डिवाइस को ब्लूटूथ मोड में रख चुके होंगे। अगर उस मोबाइल पे कोई इनकमिंग कॉल आ रहा है तो आप उस मोबाइल को अपने कान में रखने की कोई ज़रूरत नहीं, आप इसको प्रेस करते हुए आप जो इनकमिंग कॉल है इस speaker के थ्रू सुन सकते हैं। अगर आप उस कॉल को एंड करना चाहते हैं तो एक बार इसको प्रेस कर दीजिए तो आप उस कॉल को एंड कर सकते हैं। अगर आप उस कॉल को रिजेक्ट करना चाहते हैं तो भी इस बटन को एक बार प्रेस कर दीजिए, तब आप उस कॉल को रिजेक्ट भी कर सकते हैं।
अगर आप FM रेडियो चलाना चाहते हैं तो ये जो मेन बटन आप देख पा रहे हैं सर्कुलर सा, उसको प्रेस करके आप FM रेडियो मोड में पहले सेट कर लीजिए। उसके बाद ये जो ट्रायंगुलर शेप सा बटन आप देख पा रहे हैं, इसको होल्ड करके प्रेस करेंगे तो ये डिवाइस ऑटोमेटिकली FM रेडियो स्टेशन को ढूंढ लेता है, आप गाना सुन सकते हैं। अगर आप प्रीवियस रेडियो स्टेशन में जाना चाहते हैं तो ये जो प्लस बटन है उसको थोड़ा होल्ड करके प्रेस करेंगे तो आप प्रीवियस रेडियो स्टेशन में जा सकते हैं। अगर आप नेक्स्ट रेडियो स्टेशन में जाना चाहते हैं तो इस माइनस बटन को थोड़ा होल्ड करके प्रेस करेंगे तो आप नेक्स्ट रेडियो स्टेशन में जा सकते हैं। अब इस speaker के पीछे की तरफ बैक साइड की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे एक फ्लैप दिया गया है। इस फ्लैप के नीचे कुछ कनेक्टिविटीज ऑप्शंस होते हैं। उस कनेक्टिविटीज ऑप्शन को धूल ना पहुँचे, डस्ट ना पहुँचे, इसलिए ये फ्लैप यहाँ पे प्रोटेक्शन बेसिस पे दिया गया है। इस फ्लैप यहाँ पे रहने से इस डिवाइस को एक स्मार्ट लुक, क्लीन लुक दिखाई दे रहा है। अब इस फ्लैप को ऊपर की तरफ ऐसे उठाते हैं। यहाँ पे जो देख पा रहे हैं राउंड सा, ये एलईडी इंडिकेटर है। इस speaker को चार्जिंग करते वक्त यहाँ पे जो एलईडी इंडिकेटर आप देख पा रहे हैं वो लाल कलर सा, रेड कलर सा जलता हुआ आपको दिखाई देगा। चार्जिंग कंप्लीट होने के बाद ये लाइट ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। इस speaker को अगर आप कोई दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, Bluetooth मोड पे रखते हुए किसी भी Bluetooth डिवाइस के साथ आप इस speaker को पेयर करना चाहते हैं, चाहे वो मोबाइल, टैब, पीसी, किसी भी डिवाइस को आप पेयर करना चाहते हैं, उस वक्त यहाँ पे जो एलईडी इंडिकेटर है वो ब्लू कलर सा जलता हुआ, ब्लिंक होता हुआ आपको दिखाई देगा। Bluetooth छोड़ के बाकी जितने भी मोड्स होते हैं, जैसे कि auxiliary mode, USB mode, FM mode, सब मोड में यहाँ पे जो लाइट हो वो कांस्टेंट ब्लू कलर में जलता हुआ आपको दिखाई देगा। मतलब वो लाइट जब जलता है ब्लू कलर, वो ब्लिंक नहीं होगा। यहाँ पे जो भाग आप देख पा रहे हैं ये यूएसबी पोर्ट है। इस यूएसबी पोर्ट में आप किसी भी पेन ड्राइव को यहाँ पे कनेक्ट करके गाना सुन सकते हैं। जैसे किसी भी पेन ड्राइव में आप एम पी थ्री सॉन्ग्स सेव करके यहाँ पे कनेक्ट करके उसके बाद यहाँ पे जो मेन बटन है उसमें आप यूएसबी मोड में सेट करते हुए इस पेन ड्राइव से आप इस speaker के थ्रू गाना सुन सकते हैं। यहाँ पे जो भाग आप देख पा रहे हैं ये 3.5 mm ऑक्सिलरी पोर्ट है। आप किसी भी डिवाइस को अगर थ्रू वायर के थ्रू कनेक्ट करके गाना सुनना चाहते हैं, मतलब विदाउट वायरलेस विथ वायर आप कनेक्ट करके गाना सुनना चाहते हैं, तो बोथ एंड में जो ऑक्सिलरी ऑप्शंस होते हैं उसमें 3.1 mm का जो केबल है उसको कनेक्ट करके उस एंड में इस एंड में कनेक्ट करके आप थ्रू वायर भी गाना सुन सकते हैं। फॉर एग्जांपल बेसिस मान लीजिए किसी भी पुराना एम पी थ्री प्लेयर्स होते हैं, उसमें Bluetooth का ऑप्शन नहीं होता है तो वहाँ पे ऑक्सिलरी पोर्ट का ऑप्शन होता है, तब आप उस ऑक्सिलरी पोर्ट से इस ऑक्सिलरी पोर्ट को कनेक्ट करके इस speaker में गाना सुन सकते हैं।
यहाँ पे जो भाग आप देख पा रहे हैं ये चार्जिंग पोर्ट है। इस चार्जिंग पोर्ट में आपको जो केबल दिया गया है, इस केबल में जो माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, यहाँ पे जो पोर्ट दिया गया है, इस पोर्ट को आप यहाँ पे कनेक्ट करके इसको चार्ज कर सकते हैं। इस एंड में आप ऐसे एडाप्टर को लेके यहाँ पे कनेक्ट करके आप पावर प्लग में रख के उसको चार्ज कर सकते हैं। speaker को Bluetooth मोड पे रखते हुए साउंड टेस्ट करके देखते हैं। मेरे पास एक लैपटॉप है, उसको इसके साथ पेयर करके इसका साउंड टेस्ट देखते हैं। तो दोस्तों, मैं speaker को अपने लैपटॉप के साथ Bluetooth मोड में पेयर कर लिया हूँ। अब speaker का जो साउंड है वो टेस्ट करके देखते हैं, जैसे कि लो volume में कैसा है, मीडियम volume में कैसा है, हाई volume में साउंड कैसा है, वो टेस्ट करके देखते हैं। तो इसके लिए मैं अपने माइक्रोफोन को यहाँ पे रख रहा हूँ ताकि आपको क्लियरली सुनाई दे। अब मैं इस डिवाइस को ऑन करके आपको दिखाऊंगा।
Power on. Bluetooth mode. Device paired.
Power off.
तो दोस्तों, जब मैं speaker का साउंड टेस्ट किया तो मुझे लो volume में इस speaker का साउंड क्वालिटी अच्छा लगा, मीडियम volume में भी speaker का साउंड क्वालिटी अच्छा लगा। मीडियम से थोड़ा ज़्यादा इसका साउंड बढ़ाते हैं तो उस वक्त भी मतलब 50 टू 70 परसेंट उस रेंज में भी इसका साउंड क्वालिटी अच्छा है। लेकिन हाई volume में, मैक्सिमम volume में जब इसको रखते हैं तो मतलब 80 टू 100 परसेंट उस रेंज में रखते हैं तो इसके साउंड में और बेस में मैंने थोड़ा डिस्टर्शन ऑब्जर्व किया तो वो ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं, हम उसे मैनेज कर सकते हैं। इस डिवाइस का Bluetooth रेंज है 10 मीटर्स यानी कि 30 फीट। इस speaker का आउटपुट है 10 वाट्स। अगर आप अपने घर में किसी भी कमरे में इसको यूज़ कर रहे हैं तो इसका जो साउंड है ऑपोजिट कमरे में भी आपको क्लियरली सुनाई देगा। इसमें सारे के सारे कनेक्टिविटी ऑप्शंस, फ्यूचर्स सब कुछ मौजूद है, लेकिन एक माइक्रो एसडी स्लॉट का ऑप्शन नहीं है। वो होता तो बहुत अच्छा होता, फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं। इसमें और एक फीचर है ऑटो टर्न ऑफ। अगर आप इस डिवाइस को ऑन करके कुछ देर तक यूज़ नहीं कर रहे हैं लेकिन ऑफ करना भूल जाते हैं तो इस डिवाइस ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। इससे इस डिवाइस का बैटरी लाइफ भी सेव होता है। इस speaker के तीन अलग-अलग कलर के ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि ब्लैक, ग्रे, डार्क ब्लू। तीन अलग-अलग कलर्स के लिए तीन अलग-अलग मॉडल्स नंबर्स भी होते हैं। मैं यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट में वो दिखा रहा हूँ। मॉडल नंबर चेंज हो रहा है, मतलब यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन या फ्यूचर कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है, सिर्फ कलर के हिसाब से वो मॉडल नंबर चेंज हो रहा है। मैं जो यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ वो ब्लैक कलर स्टैंडर्ड कलर है। मैक्सिमम आपको स्टॉक में ब्लैक कलर का ऑप्शन ही मिलेगा, बाकी जो दो कलर के ऑप्शंस होते हैं वो स्टॉक में ज़्यादा नहीं होते हैं। इस डिवाइस में I P six protection rating है, जैसे कि water resistance and dust resistance. अगर इस डिवाइस के ऊपर लाइट रेन या हल्का सा पानी या बारिश गिर जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर इस डिवाइस किसी भी बकेट ऑफ वाटर में गिर जाता है, नहीं तो स्विमिंग पूल या हेवी रेन में ये भीग जाता है तो उस वक्त इस डिवाइस के साथ प्रॉब्लम आ सकती है। इस speaker का वजन सिर्फ 422 ग्राम है, ये बहुत लाइट वेट है। आप इसको इजीली कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं, एक हाथ में भी आप इसको अच्छे तरह से पकड़ सकते हैं। ये बहुत कॉम्पैक्ट साइज है। अब इस speaker के ऊपर के तरफ देखें तो यहाँ पे देखिए ये जो बेस रेडिएटर और पैसिव रेडिएटर, ये सरफेस बहुत नाजुक सा कोमल सा होता है। इसके ऊपर आप कभी भी किसी भी वेट चीज़ रखने के लिए कोशिश मत कीजिए, वरना ये डैमेज भी हो सकती है। अब इस speaker के नीचे के तरफ देखते हैं तो देखिए यहाँ पे चार वेंटिलेटर्स यहाँ पे दिया गया है, एक दो तीन चार। ये चार वेंटिलेटर्स इसलिए दिया गया है कि ताकि फ्री में एयर फ्लो हो सके और इस डिवाइस को हीट ना पहुँच सके। आप हमेशा इस speaker को किसी भी फ्लैट सरफेस पे रखने के लिए कोशिश कीजिए, जैसे कि टेबल, फ्लोर, टीपॉय, नहीं तो सेल्फ, ऐसे जो फ्लैट सरफेस होते हैं वहाँ पे रखने के लिए कोशिश कीजिए। आप कभी भी किसी बेड के ऊपर, चादर के ऊपर, नहीं तो किसी सोफ़ा के ऊपर रखेंगे तो ये जो वेंटिलेटर्स हो वो क्लोज हो जाएंगे, फ्री में भी एयर फ्लो नहीं हो पाएगा। अगर आप इस speaker को किसी कॉर्पोरेट गिफ्टिंग के तरह, जैसे कि आपके कंपनीज का एम्प्लॉयज़ को गिफ्ट देना चाहते हैं, नहीं तो किसी फेयरवेल पे गिफ्ट देना चाहते हैं, अगर आप बल्क में ऑर्डर करने चाहते हैं और उस speaker के ऊपर किसी व्यक्ति का नाम और कुछ प्रिंट करना चाहते हैं, नहीं तो किसी कंपनी का लोगो कुछ प्रिंट करना चाहते हैं, जैसे कि T shirt printing, mug printing, उस तरह आप कुछ सोच रहे हैं तो आप इस कंपनी के जो कॉल सेंटर है वहाँ पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उस कंपनी का जो कॉल सेंटर का नंबर वो वेबसाइट पे भी मेंशन किया गया है और इस बॉक्स पैक के ऊपर भी मेंशन किया गया है। तो दोस्तों ये था portronics Bluetooth speaker यानी कि wireless speaker का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो परचेज लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ आप चेक कर सकते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे भी दबा दीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो।